नमस्कार दोस्तों, आप सभी को पता है कि अभी UPSC का मेंस ख़त्म हुआ है 25 तारीख को और इस वक्त UPPCS का मेंस चल रहा है। आज जीएस वन का पेपर था और जीएस टू का पेपर था। I hope आप सभी ने पेपर देखा होगा। इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि जब आप जीएस का पेपर लिखते हैं तो आपकी आंसर राइटिंग की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए और आप आंसर कैसे लिखते हैं। यहाँ मैंने दो मॉक आंसर शीट ली है, ये देख सकते हैं आप, मेरी आंसर शीट है और ये सुबोध जी की आंसर शीट है। सुबोध जी 2020 में सिलेक्टेड है UPPCS में, उनको प्रॉपर SDM की पोस्ट मिली है और मैं उनको काफ़ी करीब से जानता हूँ। जब हम दिल्ली में थे तो वो मेरे साथ ही विजन में टेस्ट सीरीज़ देते थे, तो उनकी टेस्ट सीरीज़ की कॉपी मेरे पास है यहाँ पे और ये मेरी टेस्ट सीरीज़ की कॉपी है। इन दोनों कॉपी को देख के आपको थोड़ा आइडिया होगा कि जो सेलेक्टेड हैं वो कैसे लिखते हैं, और जैसा आप मेरा जानते हो कि मेरा तीन या चार मार्क्स से रुक गया था, तो मेरी कॉपी में क्या चेंजेस थे या फिर मैंने क्या गलतियाँ की थी। आप जब कॉपीज़ देखोगे तो आपको पता चलेगा कि UPPCS में हिंदी का कितना महत्व है, UPPCS में ऑप्शनल में स्केलिंग का कितना महत्व है। Because मेरा हिंदी में थोड़ा कम मार्क्स था, प्लस UPPCS में चूंकि स्केलिंग नहीं होता है तो मेरा एंथ्रोपोलॉजी में 238, 239 मार्क्स था, बट इनका ऑप्शनल इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग था, सो इनको काफ़ी अच्छा मार्क्स मिला था ऑप्शनल में और इनका फाइनल सिलेक्शन हो गया था। कॉपीज़ देख के आपको समझ में आएगा कि बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं लिखने के तरीके को, और इस कॉपी को भी मैं अपने Telegram CHANNEL पे शेयर कर दूंगा ताकि आप ये समझ पाएँ कि आपको लिखना कैसे होता है। Because बहुत से TOPPERS की आप कॉपी देखते होगे चाहे विजन के वेबसाइट पे या फिर कहीं भी, तो क्या होता है ना कि जब वो फाइनल आंसर एग्जाम में लिखते हैं बहुत चीज़ें चेंज हो जाती है। ज़रूरी नहीं होता है कि जैसा वो टेस्ट सीरीज में लिख रहे हो वैसा सेम पैटर्न सेम स्टाइल वो अपने फाइनल आंसर शीट में भी लिखें। बट जब मेरी इनसे बात हुई तो इन्होंने बताया कि उन्होंने ऐसे ही लिखा था अपना पेपर, और चूंकि UPPCS में बहुत अच्छे टेस्ट सीरीज अवेलेबल नहीं है, सो बहुत लोग ऐसे हैं कि UPSC का टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं फॉर UPPCS। तो जो लोग मुझसे पूछते हैं कि सर कोई आप UPPCS की अच्छी टेस्ट सीरीज बता दीजिए, तो उनको मैं यही बोलूँगा कि आप UPSC की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लीजिए। Because आजकल का जो पैटर्न हो रहा है वो ऐसा ही हो रहा है कि अगर आप UPSC का टेस्ट सीरीज ज्वाइन करके लिख लोगे अच्छे से, चाहे आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं कर रहे हो तब भी आप मार्केट से टेस्ट पेपर लेके आइए, मॉक शीट उसकी मिलेंगे आपको, लेके आइए। इवन आपको वेबसाइट पे या फिर Telegram पे बहुत जगह मिल जाएगा, वहाँ से आप पेपर लीजिए, उसको लिखिए और मॉडल आंसर से थोड़ा मिला सकते हैं कि क्या क्या एलिमेंट आप इंक्लूड कर सकते हैं। एग्जैक्ट मॉडल आंसर रेप्लिकेट तो नहीं कर सकते आप, because वो फीजिबल भी नहीं है और एडवाइजेबल भी नहीं है, बट एक आइडिया आपको मिल जाएगा कि ये ये एलिमेंट आपके आंसर में होने चाहिए। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं क्या डिफरेंस है इनके आंसर में और मेरे आंसर में। सबसे पहले हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। मैंने ये आंसर शीट ऑलरेडी आपसे शेयर किया हुआ है। सो, पहला आप यह देखिए, यहाँ पे इनका इंट्रोडक्शन है। इनके इंट्रोडक्शन में क्या चीज़ें आप नोटिस कर सकते हो, जैसे मैंने यहाँ पे कोई चीज़ अंडरलाइन नहीं की है, बट इन्होंने यहाँ पे काफ़ी चीज़ अंडरलाइन की है। Creativity, agency, awareness, uniqueness, intricacy, expert craftsmanship, sculptures, paintings, pottery, jewellery, dance. तो जो मेन एलिमेंट है ट्राइबल आर्ट फॉर्म के, उन्होंने यहाँ पे अंडरलाइन किया है, मैंने यहाँ पे अंडरलाइन नहीं किया है। इसके बाद देखिए वर्ली पेंटिंग को इन्होंने यहाँ पे अलग से डिफाइन किया, उस तरह मैंने भी यहाँ पे वर्ली पेंटिंग को डिफाइन किया है। मेरा यहाँ पे पॉइंट वाइज फॉर्म था, इन्होंने यहाँ पॉइंट वाइज नहीं लिखा है, इन्होंने यहाँ पे पैराग्राफ फॉर्म में लिखा है। उसी तरह आप यहाँ देखिए गोंड पेंटिंग को डिफाइन किया गया है, आ, मैंने भी यहाँ पे अलग से गोंड पेंटिंग को डिफाइन किया है। मैंने यहाँ पे वर्ली पेंटिंग के लिए एक अलग से डायग्राम बनाया था, इन्होंने डायग्राम नहीं बनाया है, इन्होंने इंडिया का मैप बना दिया है और ये बता दिया है कि वर्ली पेंटिंग कहाँ प्रैक्टिस की जाती है और गोंड पेंटिंग कहाँ प्रैक्टिस की जाती है। ये भी अच्छा तरीका है, आप ये भी तरीका अपना सकते हो। लास्ट में यहाँ पे इन्होंने कंक्लूजन लिखा है, इन्होंने यहाँ पे सिंपल कंक्लूड कर दिया है। और मेरा जो कंक्लूजन था बेसिकली मैंने यहाँ पे जो करंट है, जो प्रेजेंट सिनेरियो है ट्राइबल आर्ट फॉर्म को लेके, वो इंक्लूड किया है। सो आप दोनों आंसर्स को देख सकते हो यहाँ पे। आंसर्स में आप दो तीन चीज़ें फोकस करिए। पहला चीज़ ये कि ज़रूरी नहीं है कि आप हर आंसर में सब कुछ अंडरलाइन करें। अगर आपको लगता है कि कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें अंडरलाइन करनी चाहिए तो आप करिए, और आपको लगता है नहीं करनी चाहिए तो नहीं करिए। सबका सुन के कि सिर्फ अंडरलाइन करना है ज़रूरी नहीं है। देखिए मैंने बहुत कम चीज़ें अंडरलाइन की, यहाँ पे अंडरलाइन किया, यहाँ पे अंडरलाइन किया, बट इनके क्वेश्चन में आप देखोगे तो बहुत चीज़ अंडरलाइन है। सो डिपेंड करता है कि आप कितना अंडरलाइन करना चाहते हो और आपके क्वेश्चन में कितनी चीज़ें ऐसी हैं जो आप हाईलाइट करके एग्जामिनर को दिखाना चाहते हो। दूसरा बात ये कि जहां पे भी स्कोप हो मैप का, डायग्राम का, फ्लो चार्ट का, वो आप बनाइए। बहुत लोग कहेंगे कि ज़रूरी नहीं होता बनाना, बट स्कोप है तो आप ज़रूर बनाइए। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे देखिए, यहाँ पे स्कोप था, इंडिया का मैप बना के दिखाने का अच्छा खासा स्कोप था कि कहाँ पे वर्ली पेंटिंग प्रैक्टिस की जाती है, कहाँ पे गोंड पेंटिंग प्रैक्टिस की जाती है। उसी तरह यहाँ पे ये भी स्कोप था क्योंकि मैंने ऊपर बता दिया था कि वर्ली पेंटिंग कैसा होता है, सिंपल जियोमेट्रिक पैटर्न होता है, इमेजेस डिपिक्ट किया जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे सिंपल तरीके से एक वर्ली पेंटिंग का डायग्राम बना दिया था। तो दोनों चीज़ों में से आप कुछ भी कर सकते हो, और खासकर ये आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है तो कोई मैप रहेगा, कोई इमेज रहेगा आपके क्वेश्चन में, तो अच्छा इंप्रेशन डालेगा वो। चलिए इसके बाद एक क्वेश्चन और देखते हैं हम। आ, ये दूसरा क्वेश्चन था, ये कॉर्नवालिस कोड को लेकर क्वेश्चन था। यहाँ पे आप देख सकते हो। मेरा आप यहाँ पे इंट्रोडक्शन देखिए, यहाँ पे इनका इंट्रोडक्शन देखिए, दोनों को आप मिला सकते हैं। यहाँ पे मैंने बोला था कॉर्नवालिस कोड बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको हाईलाइट करना इस क्वेश्चन में, जैसे मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया था। कॉर्नवालिस कोड किस किस चीज़ों के लिए, इन्होंने यहाँ पे सिंपल सा एक डायग्राम बना के बता दिया है। मैंने उस चीज़ को यहाँ पे पैराग्राफ फॉर्म में लिखा है। ये ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा आपके लिए बिकॉज इससे आपका पेज बचता है, इससे वर्ड आपके बचते हैं, और प्लस जो आप चीज़ बताना चाहते हो वो बहुत ही एविडेंट रहता है आपके पेपर में। इसके बाद जो इम्पैक्ट था उन्होंने यहाँ पे ये बताया है, और फाइनली उन्होंने यहाँ पे कंक्लूड किया अपने क्वेश्चन को। लास्टली मेरा देखिए, मैंने यहाँ पे फीचर्स बताया, क्या जुडिशियल रिफॉर्म के फीचर्स थे, उसके मेरिट को मैंने बताया यहाँ पे अलग से, और फाइनली लास्ट में यहाँ पे मैंने कंक्लूड किया है। सो आप जब दोनों आंसर्स को मिलाओगे आपको पता चलेगा कि मोर और लेस कंटेंट आपका सेम है, बट डिफरेंस यहाँ पे आता है कि क्वेश्चन को किस पैटर्न में आपको ब्रेक डाउन करना है और अपने आंसर्स में क्या-क्या चीजें लिखनी है। जैसे आप यहाँ पे देखिए, मेरिट यहाँ पे लिखा गया है साथ में, उसी तरह मैंने यहाँ भी मेरिट लिखा था, बट इनके आंसर्स में आप देख सकते हो कि मेरिट जो है वो एक पार्ट बनाता है आंसर का, मतलब इसको अलग से इन्होंने कोई हाईलाइट नहीं किया, बट मेरा मेरिट यहाँ पे अलग से हाईलाइट था बिकॉज मैं चाहता था कि एग्जामिनर इस चीज़ को देखे। सो आपका एग्जाम में आंसर इसी तरह होना चाहिए कि जितनी भी चीज़ें क्वेश्चन में पूछी गई हैं आप वो हर चीज़ लिखिए, हर चीज़ को अच्छे से डिफाइन करिए, हर पार्ट को अच्छे से आंसर करिए, बिकॉज हर पार्ट का मार्क्स अलॉट होता है। तो जब एग्जामिनर आपका आंसर चेक करता है तो वो हर चीज़ देखता है कि आपने वो चीज़ें लिखी हैं कि नहीं लिखी हैं जो क्वेश्चन का डिमांड है।
इसके बाद हम इनकी कॉपी को और अच्छे से एनालाइज करते हैं और बाकी कुछ आंसर्स को देखते हैं कि किस तरह इन्होंने दूसरे टॉपिक को आंसर किया है। बिकॉज आपको UPSC के TOPPERS की बहुत कॉपी मिल जाएगी मार्केट में, बट UPPCS के TOPPERS की कॉपी नहीं मिल पाती है। यहाँ पे हम देखते हैं कुछ सोसाइटी के क्वेश्चंस। जैसा आप ये देख सकते हो बॉन्डेड लेबर पे क्वेश्चन था। बाकी चीज़ें ठीक हैं बट आप कुछ कुछ चीज़ों पे ध्यान दीजिए। जैसे इंट्रोडक्शन में इन्होंने आईएलओ के डेटा को कोट किया है, डायग्राम बनाया है। देखिए आप UPSC या फिर UPPCS किसी का भी एग्जाम दे रहे होगे ना, तो एक चीज़ याद रखना कि आप वर्ल्ड मैप और इंडिया का मैप इसको बनाना अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। 10 सेकेंड में 15 सेकेंड में आप तुरंत वर्ल्ड मैप बना लीजिए, आप इंडिया का मैप बना लीजिए। बहुत से यूट्यूब पे वीडियोस पड़े हुए हैं जिसको देख के आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको आइडिया हो जाएगा, क्योंकि बहुत हैंडी आता है, कई जगह आपको बनाने की जरूरत पड़ जाएगी। अगर आप इनकी कॉपी में कुछ चीज़ नोटिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि इन्होंने आंसर्स में अंडरलाइन बहुत किया, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इन्होंने अंडरलाइन किया। बट मुझे कहीं कहीं लगता है कि कुछ ज़्यादा ही अंडरलाइन है, बिकॉज जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो अंडरलाइन करिए, बट इतना ज़्यादा हर क्वेश्चन में हर चीज़ों को अंडरलाइन करना मुझे नहीं लगता कि सही है, but person to person depend करता है। नेक्स्ट आप देखिए, यहाँ फिर एक इंडिया का मैप बना। ये क्वेश्चन था आपका कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री। यहाँ तो बहुत इंपॉर्टेंट था मैप बनाना, बिकॉज बिना मैप के आप बता ही नहीं सकते थे कि कौन कौन सा रीजन है जहाँ पे कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री लोकेटेड है। तो ऐसे क्वेश्चंस में तो मैंडेटरी हो जाता है मैप बनाना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे पूछा गया था ग्रीन हाउस गैस एमिशन को लेके और उनका इंपैक्ट कोस्टल और मरीन इकोसिस्टम में। सो, यहाँ पे उन्होंने कोस्टल इकोसिस्टम और मरीन इकोसिस्टम पे क्या इंपैक्ट है, मैनग्रोव्स पे क्या इंपैक्ट है, कैसे कोरल रीफ को सबमर्ज करता है। सो, इसको इन्होंने डायग्राम के माध्यम से बताया है। ये चीज़ें आप यूज़ किया कीजिए एग्जाम में। जैसे यहाँ पे इन्होंने असेसमेंट रिपोर्ट 5 के बारे में बताया जो आईपीसीसी द्वारा लॉन्च किया जाता है। ये सब टॉपिक जो है आपके आंसर्स में इंट्रोडक्शन में हेल्प करेंगे। आप इनको बॉडी में भी डाल सकते हो, आप इनको कंक्लूजन में भी डाल सकते हो, बिकॉज जो बाकी चीजें हैं, बाकी ब्लैंड चीजें हैं, सब लोग लिखेगा, बट कोई आप रिपोर्ट कोट करोगे, कोई कमिटी कोट करोगे तो आपके आंसर में वेटेज आएगा। इसके बाद देखिए आप यहाँ भी पोलर वर्टेक्स का क्वेश्चन था, तो इन्होंने एक सिंपल डायग्राम बताया है कैसे नॉर्थ पोल में लो प्रेशर क्रिएट होता है, कैसे साउथ पोल में लो प्रेशर क्रिएट होता है। और GEOGRAPHY एक ऐसा सेक्शन है जहाँ पे मैप बनाने का बहुत स्कोप है। ये आप क्वेश्चन देखिए, इनके क्वेश्चन में आप बहुत जगह देखोगे मैप बना हुआ है, जहाँ पे इनको स्कोप मिला है इन्होंने मैप और डायग्राम बनाया है। इनके पेपर में आपको इंडिया का मैप बहुत जगह मिल जाएगा। ये क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन किस बारे में था, तो मिडिवल इंडियन लिटरेचर के बारे में ये क्वेश्चन था। कहाँ कहाँ डोमिनेट करता है, एरिया वाइज बता दिया गया है सिंपली यहाँ पे, और उस एरिया को इन्होंने मैप में बता दिया है। जैसे 1 आपका गुजरात हो गया, उसी तरह 2 आपका महाराष्ट्र हो गया। नेक्स्ट आप देखिए अर्बनाइजेशन से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में भी इन्होंने मैप बनाया है। इंट्रोडक्शन जो था इनका बेसिकली सेंसस 2011 के डेटा से किया गया है। और लास्टली इनका कंक्लूजन देखिए, अगर आप इनके क्वेश्चन पेपर पे ध्यान दोगे तो इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन हर जगह इन्होंने दिया है। बिकॉज देखिए जब आप कंक्लूड नहीं करते हो आंसर को तो थोड़ा सा लगता है कि आपने अपने आंसर को एब्रप्टली खत्म कर दिया। जब उसका कंक्लूजन हो जाता है तो एक कहिए अंत मिल जाता है उसको प्रॉपर। इसीलिए कोशिश किया कीजिए कि दो लाइन का ही सही बट अपने आंसर को कंक्लूड किया कीजिए प्रॉपरली आप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जैसे ये क्वेश्चन था, यहाँ वुमेन के सेक्सुअल और रिप्रोडक्टिव हेल्थ राइट के वॉयलेशन के बारे में बात किया गया। इन्होंने अपना इंट्रोडक्शन जो था वो यूएन वुमेन के डेटा के थ्रू दिया है। सो ये चीज़ें काफ़ी अच्छा इंपैक्ट डालती हैं आपके आंसर शीट पे और प्लस आपके आंसर का वेटेज भी बढ़ता है। मुझसे काफ़ी लोगों ने पूछा था कि सर जो डेटा होता है, कोई फैक्ट हम दे रहे हैं तो एग्जैक्ट वही फैक्ट देना ज़रूरी है कि नहीं? तो देखिए, जैसे मान लीजिए यहाँ पे कोई फैक्ट दिया है अठारह परसेंट का, तो आप इसको अठारह परसेंट, उन्नीस परसेंट, अप्रॉक्सीमेटली सत्रह परसेंट ये लिख सकते हो, बट आपका डेटा उसी रेंज में होना चाहिए जो एक्चुअल रेंज है। ऐसा नहीं कि आप एब्जर्ड डेटा दे दोगे। सेक्स रेशियो का डेटा हो गया, जीडीपी का डेटा हो गया, तो ये डेटा बहुत ही यूनिवर्सल डेटा है, इनमें आप गलतियां नहीं कर सकते हो। बट कुछ ऐसा डेटा हो गया जो बहुत ही ज़्यादा फेमस डेटा नहीं है, जैसे इन्होंने यहाँ पे दिया था अठारह परसेंट वुमेन जो सैनिटरी नैपकिन्स यूज़ करती हैं, कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज़ करती हैं, ये डेटा इतना ज़्यादा फेमस नहीं है, सबको नहीं पता होता है। तो यहाँ पे आप थोड़ा ट्वीक कर सकते हो। ट्वीक में ये नहीं कि आप अट्ठारह से अड़तालीस परसेंट लिख दोगे, अट्ठारह से बीस परसेंट हो सकता है, इक्कीस परसेंट हो सकता है, दो तीन परसेंट का रेंज होना चाहिए। बेसिकली आपको एक रफ आइडिया होना चाहिए कि जो डेटा आप दे रहे हो वो किस रेंज में लाई करता है, बिकॉज आप गलत डेटा देते हो और एग्जामिनर को ये पता चल गया कि आपने गलत डेटा दिया है तो बाकी क्वेश्चन में भी आपको वो रिफ्लेक्ट करेगा। इसलिए कोशिश किया कीजिए कि जब आपको एग्जैक्ट डेटा ना पता हो तो आप अप्रॉक्स लिख दिया कीजिए उसके आसपास लिखने के लिए, और जब कुछ भी ना पता हो तो डेटा मत दीजिएगा। तो दोस्तों आई होप आपको यहाँ पर थोड़ा आइडिया हो गया होगा कि एक SDM अपनी कॉपी कैसे लिखता है। आप लोग मुझसे बार बार पूछते हो कि सर कोई कॉपी दिखाइए, तो आई होप आपको यहाँ से कुछ सीखने को मिला होगा। इस कॉपी को मैं अपने Telegram CHANNEL पर डाल दूंगा ताकि आप बारीकी से चीज़ों को ऑब्जर्व कर सको। मेरे Telegram CHANNEL का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही अगर आप ये चाहते हैं मैं किसी हिंदी मीडियम टॉपर की कॉपी लेके आऊँ तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। मैं कोशिश करूंगा कि हिंदी मीडियम की कॉपी भी मुझे मिल जाए, बिकॉज हिंदी मीडियम के बहुत से छात्र हैं जिनको थोड़ा आइडिया कम होता है कि आंसर कैसे लिखा जाता है और किस तरीके से अपने आइडियाज़ को आप प्रेजेंट करिए। सो अगर आपकी डिमांड होगी तो मैं हिंदी मीडियम की कॉपी भी लेके आऊँगा। धन्यवाद।